हे गाईज, वेलकम बैक टू एक्स्प्लेइन वीद दीप, दोस्तो हम एक्स्प्लेइन करने वाले हैं कन्क्यूजन मुवी, यह एक सची गटना पर अधारित फिल्म है, और यह विल्समित की फिल्म मेंसे सबसे बैतरीन फिल्म है, यह साल होता है सितंबर दो हजार दो, और य एक आदमी को मौत की सजा दी गई है, और बैनेट को यह का जाता है कि इस आदमी को गलत सजा दी गई है या सई सजा दी गई है, इस बात का फैसला तुम करो, जिस आदमी को सजा दी गई है, बैनेट उसके कुछ पूराने रिकोर्ड्स चेक करता है, और बताता है कि इस कह सकता हूं कि इस आदमी ने कोई मिल्डर नहीं किया यह निर्दोस है इसी वज़े से उस आदमी को छोड़ दिया जाता है बैनेट पहले नाइजेरिया में रहा करता था और अब अमेरिका में बिलकुल अकेला रहता है बैनेट जब जर्च के अंदर जाता है वहाँ पर होता है और बैनेट प्रेमा को अपने घर पर ले आता है और उचे वहीं पर रहने के लिए बोल देता है साथ जात बैनेट इस लड़की को कुछ पैसे भी देता है ताकि इस लड़की का गुजारा आराम से हो जाए बैनेट जब अगले दिन होस्पिटल के अंदर जाता है तो उसे पता चलता है कि माइक वेबस्टर नाम का एक अमेरिकी फुटवालर जो मर चुका है तो में उसके अटोपसी करनी है। बैनेट पहले तो मना करता है क्योंकि उसके पास इतना टाइम नहीं होता लेकिन बाद में वेब मान जाता है और वे माइक की बोड़ी की अटोपसी करनी शुरू कर देता है। जो बाद में एक आदद बन जाता है और इनसान पागलों की तरह भीयो करने लगता है और इसी विज़े से माइक जब अपने आखिरी दिनों में था तब वे पागलों की तरह दिख रहा था बैनेट अपने घर पर हाचाता है और वहां पर भीयाकर वेपन रिसर्च जाहीर तो उसे कुछ हैरन कर देने वाला नजर आ जाता है इसलिए वह 1907 की कुछ डीवीडी प्लेयर देखता है जिनमें माइक उस टाइम पे फुटबाल केल रहा होता है या एक दूसरे परकार का फुटबाल होता है जिसमें बॉल को हाथ में लेकर गोल तक पहुँचना होता है और बाकी दूसरे खिलाडी उसे पकड़ने की कोशिस करते हैं और ऐसे टाइम पे उस खिलाडी को बहुत सारी चोटे लगती हैं या तक की हाथ पैर भी तूट जाते हैं और बैनेट इस चीज़ को अच्छे से एक्स्प्रियंस करने के लिए वहाँ पर चला जाता है जहाँ पर कोश सभी खिलाडी को बताता है कि हमें एक दूसरे से लड़ना होगा और तब तक नहीं रुखना जब तक हम खुद ना आर मान लें अगर किसी को चोट भी लगती है तो भी कोई फरक नहीं पड़ता और इन सब चीज़ों को देखकर बैनेट को बहुत सारी चीज़े सम कर सकता है लेकिन जो खिलाडी ये फुटबाल खेलते हैं उसमें 100 जी तक का फोर्स लगता है जो किसी भी इंसान का दिमाग सेहन नहीं कर सकता और इस गेम को खेलने वाले सेंटर के खिलाडी जो बीच में खेलते हैं उनके उपर इसका ज़्यादा असर होता है उने बहुत स उसके दिमाग ने काम करना बंद कर दिया और उसी वज़े से वह अपने आखिरी पलो में बिल्कुल पागल हो चुका था मैं इस गेम को नहीं खिलता अगर सच बताऊं तो बगवान नहीं है गेम हमारे लिए नहीं बनाया आगे बैनेट बताता है कि जो नेशनल फुटवा लिक के डोक्टर हैं वो इस बिमारी को चुपा रहे हैं वो इसे ऐक बस इलजाइमर का नाम दे रहे हैं ताकि यह बात लोगों के सामने ना आए और यह फुटवार लिक जलता रहे और वो बहुत सारे पैसे बनाते रहें तो डोक्टर आपर बैनेट की सारी बात समझ जाता और कहता है कि तुमने कमाल कर दिया, मैं इस खिल से नफरत करता हूँ और बोलता है कि हम रिसर्च के ओपर और भी काम करेंगे बैनेट कुछ होकर यहां से अपने घर पर चला जाता है जहांपर प्रेमा पहले से ही होती है और वह यह बात सारी प्रेमा को बताता है कि बड़े डॉक्टर्स मेरी रिसर्च के ओपर काम कर रहे है प्रेमा बोलती है कि फिर तो इस पल को हमें सेलिबरेट करना चाहिए जहां से यह दोनों एक बार के अंदर चले जाते हैं और वहाँ पर काफी सारा डांस करते है जहां इन दोनों की दोस्ती और भी गहरी हो जाती है और घर आने के बाद बैनेट यहाँ पर प्रेमा को खिस भी करता है और बैनेट यहाँ पर प्रेमा को साधी के लिए प्रॉपोस कर लेता है तो प्रेमा मान जाती है और यह दोनों साधी कर लेते हैं लेकिन उसके कुछी दिनों बाद जस्टिन नाम का एक और फुटबालर मर जाता है और उसकी बोड़ी के अटोपसी करने के लिए बैनेट के पास लाया जाता है बैनेट यहाँ पर जस्टिन के दिमाग को भी चेक करता है तो Justine का दिमाग भी से वैसा ही था जैसा Maik का था और Justine भी अपने आखेरी फॉलों में बिलकुल पादन हो चुका था और वा पर अपनी फैमिली से रडाई कर रहा था बैनिट यांसे डॉक्टर डिकोसकी के पास आता है जहां डॉक्टर डिकोसकी बताता है ये NFL तुम्हारे ओपर केस करना चाता है वो चाते हैं कि तुम इस रिसर्च को बंद कर दो क्योंकि तुमने उनको गिला कर रख दिया और बैनेट के पास दमकी बरे कोल भी आते हैं डॉक्टर ड्रकोस की यहां पर बैनेट से बहुता है कि तुम उन लोगों से कभी ने जित पाओगे NFL बहुत बड़ी सलस्ता है आई दिन वो लोग फुटबाल के उपर अपने बहुत सारे पैसे खर्थ कर रहे हैं और स्टेडियम बनाते जा रहे हैं डॉक्टर बताता है कि इस गेम को हर रोज 20 मिलियन से ज़्यादा लोग देखते हैं और उन लोगों को पता चला तो वो सारे तुमारे खिलाब खड़े हो जाएंगी लेकिन डॉक्टर बैनेट पीछे अटने वारों मेंजे नहीं था वे मीडिया को भी बता देता है कि यह गेम बहुत खराब है यह लोगों के दिमाग खराब कर देता है और इसी वज़े से माइक जैसे बड़े फुटबालर की मृत्ती हुई है बैनेट के पास जुलियन नाम का एक आदमी का फोन आता है और वे बैनेट से मिलने के लिए बोलता है बैनेट जुलियन से मिलने के लिए जाता है जहां जुलियन बताता है कि मैं माइक का दोस्त हूँ और मुझे पता है कि तुम बिल्कुल सही हो NFL जानी National Football League ने मेरे दोस्त की जान ले ली वे अपने आखिरी दिनों में पागल हो चुका था और मैं भी अब इस गेम के बिलकुल खिलाप हूँ लेकिन लीग वाले तुम्हारी बात को दबा देंगे और उन्होंने तुम्हारी बात को जूटा साबित करने के लिए खुद का एक एकस्पेरिमेंट भी किया है जहां उन्होंने बंदरों को हेलमेट पहना कर आपस में टकरवाया था और उन्होंने थाबित कर दिया कि तुम्हारी रिसर्च बिलकुल गलत है जूलियन बहुता है कि तुम्हें अपने आपको साबित करने के लिए और भी लोगों के उपर रिसर्च करनी होगी उन फुटबालर के बारे में पता करना होगा जो पहले से ही मर चुके हैं वहीं एक जगर हम एंडरे नाम के फुटबालर को देखते हैं और वह अपने भाई डेव से मिलने के लिए आया होता है ये दोनों पहले फुटबाल के ला करते थे लेकिन डेव अब सीकागो का एक मेर बन चुका है एंडरे को यहां पर अपने भाई डेव से कुछ पैसे चाहीं थी लेकिन डेव मना कर देता है एंडरे बिलकुल पागल हो चुका है और वे घर पर आकर खुद को गोली मार लेता है और बैनेट यहां पर एंडरे के दिमाग को भी स्कैन करता है उसके ओपर भी रिसर्च करता है और उसकी दिमाग कभी से वहीं आलता जो बाकी प्लेयर्स का था बैनेट यह बाट डॉक्टर जुलियन को बताता है और कहता है कि हमारे पास चार लोगों की रिसर्च है। और उन रिसर्च का सेम ही रेजल्ट है। और अब हम NFL के ओपर केस कर सकते हैं। और इस खेल को बंद करवा सकते हैं। इसलिए NFL के एक डॉक्टर से बात की जाती है जिसकर डॉक्टर मरूनın नाम होता है। और उसे इस सारी situation के बारे में बताया जाता है कि आपका गेम लोगों की जान ले रहा है। हमने चार लोगों के ओपर research की है और उन चारों का दिमाग बिल्कुल खराब था। बैनेट यहाँ पर डॉक्टर मरुन से कहता है कि मैं एनेफल से कुछ खिलाडियों को लेना चाहता हूँ कुछ ने खिलाडी और कुछ पुराने खिलाडी और मैं उनके brand को scan करना चाहता हूँ लेकिं डॉक्टर मरुन बोलता है कि तुम अपना business कर रहे हूँ तुम एक छोटे pathologist हो जो छोटी मोटी topsy करता है और इसके लावा तुम कुछ भी नहीं हो कम से कम अब तो सच बोल दो तो डॉक्टर मरुन बोलता है कि ठीक है मैं इसका सोचकर जवाब देता हूँ और यह कहकर वहां से चला जाता है बैनेट यहां से अपनी पतनी के पास आता है और उसे कहता है कि लोग मेरी बातों को समझ नहीं रहे वो मसे बस चोटा और मामूली आदमी समझ रहे हैं प्रिमा बोलती है कि वो तो झ मैं चोटा आदमी ज़ूर समझते हैं इसलिए नहीं कि तुम उनके लिए रुकाउट बन रहे हो बलकि इसलिए क्योंकि तुम नाइजेरिया से हो और अमेरिका आए हो और तुम अमेरिका के ने होकर उनका ये हल कर रहे हो इसी वज़े से वो तुम से नाराज हैं और इसी वज़े से वो तुम्हारे रिचसर्च को मानने से इंकार कर रहे हैं तुम्हारे नाम का मतलब है कभी ना रुकना तुम बस इसके ओपर काम करते रहो और कभी मतरुको वहीं यह बात NFL की कमिशनर को पता चल जाती है कि उनके इस गेम की वज़े से उनके बहुत सारी खिलाडे मारे जा रहे हैं और आप तो यह खावर न्यू योग टाइम्स में फ्रेंट पेस बर छपी है तो NFL का कमिशनर पॉल बोलता है कि मेरी जल्दी से एक मीटिंग कराओ और उस मीटिंग के अंदर केवल जूलियन आना चाहिए ना की बैनेट और बैनेट के पास जूलियन पहुँच जाता है और कहता है कि वो तुम्हारे साथ एक मीटिंग करना चाहते है लेकिन उस मीटिंग के अंदर वो तुम्हें नहीं बलाना चाहते है वो मुझे बलाना चाहते है ताकि मैं ये सारे रिसर्च उन लोगों को दिखाऊँ लेकिन मैं वादा करता हूँ कि मैं तुम्हारे रिसर्च उन लोगों को दिखाने की कोशिस करूँगा और इस चीज़ का सारा क्रेडिट में तुम्हें ही दूँगा जूलियन यह रिसर्च कमिस्टर अनफन को दिखा देता है लेकिन इस रिसर्च को दबा दिया जाता है और बाद में जूलियन यह बात बैनेट को बताता है कि मैंने तुमारी रिसर्च उनको दिखाई उन्हें पता है कि हम सही हैं लेकिन वो हमारी बातों को दबा रहे हैं अब हम कुछ भी नहीं कर सकते बैनेट अब बिलकुल हार चुका है वह अगले दिन ओफिस में जाता है जहां बैनेट का सिनियर डोक्टर जिसका सिरिल नाम है उसे पकड़ने के लिए FBI वाले आयोते हैं और FBI ने सिरिल के उपर तुरासी केस लगा दिये हैं लेकिन ये सारे केस बहुत ही नॉर्मल होते हैं जैसे सरकारी समपतिशे को दो के काम निकालना डोक्टर सिरिल यहां पर डोक्टर बैनेट को बोलता है कि ये लोग मेरे जरीए तुम तक महुचना चाते हैं ताकि ये लोग तुमें पकर्सकें और तुमें इस जोब से अटाना चाते हैं ताकि तुम अपनी रिसर्च बिल्कुल बंद कर दो बैनेट इस चीज़े तो और भी ठूट जाता है वही हम प्रेमा को देखते हैं जो अपनी गाड़ी से ड्राइव करके कहीं पर जा रही है तब भी उसके गाड़ी पीछा करती है और इसी वज़े से प्रेमा अपनी गाड़ी को फुल स्पीड से बगा लेती है प्रेमा जो की प्रेगनेट होती है और वह यहां से सीधा होस्पीटल में पहुल जाती है जहां पर प्रेमा और बैनेट को पता चलता है कि प्रेमा का मिस गैरेज हो चुका है इस बात से प्रेमा को बहुत दुख होता है डॉक्टर बैनेट बोलता है कि यह सब मेरी वज़े से हुआ है कास मुझे माइक का केस मिला ही नहीं होता तो मैं इन चीजों में नहीं पढ़ता प्रेमा बोलती है कि मैं चाते हूँ कि तुम यह काम तो करते रहो लेकिन हमें यहां से जाना होगा हम यहाँ पर नहीं रह सकते वरना वो लोग हमें और भी नुक्सान पहुचा सकते है डॉक्टर बैनेट अपने घर पर आ जाता है और खुद पर बहुत गुस्टा करता है कि आखिर मैं इन सब चीजों में क्यों फस गया और वह इसी गुस्टे की वज़े से अपने घर को तोड़ना शुरू कर देता है और इसी वज़े से डॉक्टर बैनेट इन सब चीजों को छोड़ देता है और अपनी पक्नी को लेकर कैलिफोर्निया में सीफ्ट हो जाता है जहां वहां रहते हुए बैनेट को तीन साल बीच जाते है प्रेमा को वहां पर एक लड़का होता है जहां बैनेट अपनी फैमिली के साथ अब खुस रहने लगता है लेकिन वह किसी छोटे मोटे होस्पिटल के अंदर अभी भी अटोपसी करता रहता है वही हम डेव नाम के उसी आदमी को देखते हैं जो सिकाको का मेयर था वह है और उसका भाई भी पहले फुटबाल के अंदर थे लेकिन उसके भाई एंडरे की तो बहुत पहले फुटबाल की विज़े से ही मरत्य हो गई थी और डेव अब उसका भी दिमाग ख्राब हो चुका है और उसी वज़े से वह खुद गो गोली मार कर अपनी जान ले लेता है लेकिन मरने से पहले उसने एक नोट छोड़ा था और जब बैनेट सो रहा था तब बैनेट के पास डॉक्टर जूलियन का कोल आता है और कहता है कि डेव की मरती हो चुकी है और उसने एक नोट छोड़ा है जिसमें उसने लिखा है कि मैंने अपना दिमाग डोनेट कर दिया है मैं चाहता हूँ कि मेरे दिमाग के उपर रिसर्च की जाए और पता लगाया जाए कि मेरे दिमाग के अंदर क्या प्रोब्लम थी मैं उन सब चीजों को बाहर लाना चाहता हूँ ताकि दूसरे खिलाडियों को इन सब चीजों से नुक्सान ना हो बाद में बैने डेव की बोड़ी पर भी काम करता है और वह यहां से एक मीटिंग में पहुँच जाता है जहां पर सबी लोगों के सामने बताता है कि मैं फुटबाल से नफरत नहीं करता मैं बस अपना काम कर रहा हूँ हलांकि मेरी पतनी को तो फुटबाल बहुत पसंद है लेकिन इसी फुटबाल की वज़े से माइक, जस्टिन, एंडरे, डेव, टेरी इन सब खिलाडियों की मरती हुई है इन खिलाडियों को पता था कि खेल के अंदर उनके हाथ पैर तोट सकते है लेकिन उन्हें यह नहीं पता था कि उनका दिमाग भी खराब हो सकता है उनका सारा पैसा बरबाद हो जाएगा उसकी फैमिली बरबाद हो जाएगी और बैनेट इतना ही कहता है और यहां से चला जाता है और बैनेट के इसी रिसर्च की वज़े से एन नफल के उपर बहुत सारे सवाल उठाय जाते है और वासिंटन डीसी के अंदर भी बैनेट को एक डिटेक्टिव बना दिया जाता है जहां उसे इस तरह की टॉपसिर नहीं करनी होंगी बैनेट यहां से उस जगह पर जाता है जहां पर खेलाडी अभी भी फुटवाल खेल रहे होते हैं प्रैक्टिस कर रहे होते हैं और बैनेट को पता चलता है कि मेरी रिसर्च का इन लोगों पर कोई असर नहीं है इन लोगों को कभी पता नहीं चलेका कि इस स्केल की वज़़े से इनका दिमाग खराब हो रहा है और मुवी के आखिर में के पता चलता है कि बैनेट ने उस जोग ओफर को ठुकरा दिया और वा कैलिफोर्निया के अंदर अपनी पत्नी और दो बच्चों के साथ रहने लगा बाद में इस गेम की विज़से और भी लोग मारे गए लेकिन किसी का भी उन लोगों पर ध्यान नहीं गया और इसी के साथ सची गटना पर आदारित यह फिल्म यहीं पर पूर ही होती है आई होप आप सभी को एक्स्प्लेनेशन पसंद आई होगी दोस्तों आपसे मुलाकात करते हैं और भी सची मोवीज के साथ तब तकुष रहिए और अपना ख्याल रसी है थाल प्रवाचिंट के लागी के लिए लागी के लागी है